अब हम स्टार्ट करते हैं एक्सराइस 6.2 चेप्टर 6 फॉर क्लास 6 डेसिमल्स फॉर्स्ट क्वेशन इस कनवर्ट इन्टो फ्रेक्शन एंड रीडूस्ट तो देखिए 1.4 इसकी फ्रेक्शन क्या बनेगी देखिए यहां से काउंट करना है डेसिमल के बाद कितने डिजिट्स हैं वान नहीं है न खाली तो दिस इस ओवर 10 अब आप इसकी लोएस्ट फॉर्म कीजिए लोएस्ट फॉर्म मतलब उसको कैंसल करना तब तक जब तक कि उसमें कोई गाइसर ना बचे टू से करते हैं टू से डिवाइड किया तो दिस इस सेवन बाई फाइफ नेक्स्ट इस टू पॉइंट टू फाइफ चलिए इसको देखिए टू तू पॉइंट के बाद देखिए कितने डिजिस हैं एं टू तो नीचे क्या लगेगा अंग्रेट अब आ अब हम उसकी लोएस्ट फॉर्म लेकरे हैं, 25 से लिखे, 25 फॉर्जा, 25 नाइन जा, this is 225, तो this will give you 9 by 4, यह होगे इसकी लोएस्ट फॉर्म, next is 18.6, 186 upon 10, क्योंकि पॉइंट के बाद एक ही डिजित है, तो ओवर 10, आब इसको लोएस्ट फॉर्म में ले यह, 186 upon 10, आब इसको चैंसल कर सकते हैं, 2 से, 25 से, 29 से 18, 23 से 6, तो this will give you 93 पॉइंट, ओवर 5, not पॉइंट, this is 93 ओवर 5, this is the lowest form, next is 4.04, तो it will give you 404 upon 100, क्योंकि पॉइंट डेसिमल के बाद दो डिजित हैं, आब आप इसको चैंसल कीजिए, देखिए 404 upon 100, तो it will give you 2 से कीजिए, 250 सा, 202, 2 से अगें, this is 25, and this is 101, तो अब लोएस्ट फॉम क्या हागी, 101 upon 25, next is 21.6, तो यहाँ पे 216 upon 10, क्योंकि डेसिमल एकी के बाद है, तो आप इसको अप कैंसल कीजिए, 216 upon 10, 25 सा, मैं यहाँ क्यों नहीं कैंसल कर रही, क्योंकि मुझे आपको फ्रेक्शन भी बनी हुई दिखानी है, इसलिए अगर मैं यहीं कार दूँ ही, तो कही बार बच्च this is the lowest form, second question is, convert the following fractions into decimal numbers, अब यह जो आपको कुछ फ्रेक्शन दी हुई है, आपने इसको डेसिमल नंबर में कनवर्ट करना है, तो 7 upon 100, आप दिखिए 100, 100 का मतलब 2 digits के बाद हमने point लगाना है, अब यहाँ single digit है, तो हम क्या दरेंगे, एक 0 लगा लेंगे, तो this will, यह हो गया, 0.07, next is 12 upon 10, तो यह क्या बनेगा, इत रिखे 12, 10 है, एक डिजिट के बाद, यहाँ point, this is 1.2, next is 215 upon 100, तो it will give you 215, this is 100, 2 zeros, तो यहाँ one and two, this is, next is 18 upon 1000, तो this is 1818 और यहां 1, 2, 3, 3 0s हैं, 1, 2 और डिजिट पूरा करने के लिए एक 0 लगाएंगे, यहां डेसिमल और यह 0 जो है, इसकी कोई वैलिव नहीं होती, तो हम 0.018 लग सकते हैं, नेक्स्ट इस 245 अपॉन 10, आप लिखिये 245 और यहां 10 एक ही है 0, तो यहां से 1 एक डिजिट के बाद आप पॉइंट लगा लेंगे, डिजिट चो है, वो हमेशा लेफ्ट साइट से गिनने शुरू करने हैं, तो आपने इस हाथ से गिनना शुरू करना है, यहां से नहीं, य तो 24.5 आचाई का, next is question number 3, question number 3 is convert the falling fractions into decimals, यह आपको कुछ fractions दी है, इनको आपने decimal में convert करना है, convert the falling fractions into decimals, by equivalent fraction method इसको आपने division method से नहीं करना equivalent fraction बना के फिर करना है अब देखे equivalent fraction का क्या method है कि जो denominator है उसको किसी भी numbers से multiply करके उसको आइदर 10 पे ले आई है या 100 पे ले आई है या 1000 पे ले आई है और फिर बाद में हम point put करेंगे अब 2 को 10 बना सकते हैं तो को 100 नी बनाना nearest पे भी जाना है तो 2 को 10 बना सकते हैं उसके लिए हम क्या करेंगे इंटु 5 5 2 is a 10 होता न तो उस उपर भी उसी number से multiply कर देंगे जिस number से नीचे multiply किया जाएगा denominator को इसको आइदर 10 या 100 या 1000 बनाने के लिए उसी number से हम numerator को भी multiply करेंगे तो कर लिजे इस फाइब फाइब 25 फाइब 2 is a 10 क्या आ गया 25 बाइब 10 तो दिस इस लिखे 10 एक यहाँ 2.5 next is 3 बाइ 4 फोर को अब में 10 नी बना सकते ठीक है किसी भी number से multiply करो तो 4 के table में 10 कहीं नहीं आता तो इसलिए अब यह 100 पे जाएगा तो 4 इंटो 25 फाइब 100 उपर भी 25 से multiply हो जाएगा अब 25 थी जा 75 अब यहाँ पॉइंट पुट कर लेंगे इस इस 0.75 देखी 75 लिखा उसके बाद 2 हैं तो यहाँ पॉइंट लगा दिया इस जीज ही अपनी तरफ से लगा आते हैं इनकी कोई वेलिउ नहीं होती नेक्स्थाइस 28 अपॉन 5 28 अपॉन 5 इंटो 2 इंटो 2 5 तू से 10 तो उपर भी 2 से multiply तो यहाँ आपको देगा तो यहाँ आपको देगा 675 यहाँ 1 or 2, 2 digits के बाद यहाँ, तो 6.75, यह हो गया हमारा इनको decimal में conversion, next question number 4, convert the following fractions into decimal by long division, उपर जो हमने decimal में convert किया, वो था equivalent fraction, यहाँ के equivalent fraction में convert करके, then point put किया, यहाँ हमने divide करना है, divide करके, 17 over 2, first part is 17 by 2, यहाँ divide किजिए, 17 divided by 2, 2 digits are 16, 1, remainder बजगा, अब यहाँ point put किजिए, यहाँ जब आप point put करते हैं, तो यहाँ आप 0 लगा सकते हैं, जितनी मर्जी 0s आप लगा सकते हैं, तो 2, 5 is 10, तो it is, इसका क्या आगया decimal expansion, 8.5, next is 33 by 4, कर लिजे इसको divide, 33, 4 से, 8 is 32, 1, point लग 0, 4, 2 is 8, 2, अभी point लगा हुए, point को बार बार नहीं लगाना, एक ही बार लगाना है, 4, 5 is 20, तो this will give you 8.25, इसी तरह से आपके पास कोई भी number आए, आप इसको divide कर सकते हैं, next is 76 over 5, तो यहाँ देखें, 76, 5, 1 is 5, 5, 5 is 25, 1 remainder, point लगा के यहाँ 0, 5, 2 is 10, तो this will give you 15. 15.2, next question is, write 3 decimal numbers between 1.2 and 1.6, इनके बीच के 3 numbers आपने लिखने हैं, 3 decimal numbers, तो 1.2, 1.2 के बाद के बाद के आएगा, 1.3, 1.4, 1.5, इनके बीच में आगे नहीं, next है, 2.8 and 3.2, 2.9, 3 means 3.0, 3.1, या खाली 3 भी लिख सकते हो, वो भी गलत नहीं होगा, next is 5 and 5.5, आप देखें, 5 का मतलब है, 5.0, तो 5.1, 5.2, 5.3, 3 नहीं पूछे हो हैं, अगर 4 पूछे होते हैं, तो आप 5.4 भी लिख सकते थे, next question is, which is greater, इन में से कौन सा नंबर, ये दोनों फ्रेक्शन में से कौन सा बढ़ा है, अब देखें, पहले आप हॉल पार्ट को कनवर्ट करेंगे, फिर डेसिमल पार्ट को चेक करेंगे, कनवर्ट नहीं करना, उनको टैली करना है, 0, 0, डेसिमल 47, तो 4 यह 7, विच इस ग्रेटर, 7 इस ग्रेटर, तो 0.7 इस ग्रेटर, next is 2.6 और 2.5, तो अब्यसली 2.6 इस ग्रेटर, 2 तो सेम है, 5 और 6 को कम्पेर करो, 1, 1, 1.23, 1.32, तो इस तो 3, तो 1.32 तो 1.32 इस ग्रेटर, same way next, 12.3, 12.4, तो अब्यसली 12.4 इस ग्रेटर, next is 18.35 और 18.3, अब पहले ना, इनको लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना है, 18.35 और 18.33 मिन्स 3, 0, ना इस ए 18, 18 सेम, 35, 30, तो यहां आप लिखेंगे, 18.35 इस ग्रेटर, next is 12 और 1.2, 12 मिन्स 12.0 और 1.2, पॉइंट के बाद, like decimals बनाना है, देखेंगे, यहां decimal है, यहां decimal ही नहीं है, और यह देख लिजिए, पहले decimal के, यहां चेक कर लेना है, कि सेम नमबर होना चाहें, जैसे decimal के बाद 1 number, decimal के बाद 1, decimal के बाद 1, अगर कहीं यह difference हो, तो zeros लगा के उनको भी complete करना है तो पहले हम इसको like decimal में convert करते हैं आप यहां लिख लीजिए like decimals this is 2.5 2 means 2.0 1.8, 1.9 अब आप इसका ascending order लगाएंगे ascending order क्या होता है students पहले सबसे चोटा number then बड़ा, बड़ा and then सबसे बड़ा मतलब छोटे से बड़े की तरफ smaller to greater सबसे 1.8 सबसे पहले आएगा फिर 1.9, फिर 2.0 and then 2.5 next is, यह देखे, यह already like decimals हैं देखे, decimal के बाद 1 decimal के बाद सब जगा पे एक ही 0 है, एक ही डिजिट है तो आप आप इसको लगाए ascending order, सबसे चोटा number पहले दून लो, that is 1.3 then 3.1 3.4 and 4.3 next is अब यहां देखे, 1.24 यहां 1.2 1.42 and 1.8, पहले इसको like decimals बना लेते हैं 1.24 1.2, अब यहां एक ही डिजिट है 0 लगाओ, 2 होने चाहिए क्योंकि यहां x2 तक जा रहे हैं 1.42 and last is 1.80 decimal के एक्स्ट्रीम राइट पह आप जितनी मर्जी जिरो जगा सकते हैं यहां 0 नी लग सकता और यहां 0 नी लग सकता हैं इस तरफ और इस तरफ जतने मर्जी जिरो आप लगा सकते हैं ascending order सबसे चोटा number ढूटो 1.20 1.24 1.42 and 1.80 this is the ascending order next question is arrange in descending order इसमें भी students आपने वही रूल फोलो करना है बस descending order है तो पहले बड़े से छोटे के तरफ जाएंगे यानिके greater to smaller पहले लगा दीजिए like decimals में convert करेंगे वो क्या होगा देखो decimal के बाद यहां 2 डिजिट हैं और यहां एक ही है 4.10, 4.01, 4.12 and 4.20 आप लगाएं डिसेंडिंग ओर आप सबसे बड़ा नमबर पहले दीखिए 4444 सब सेम है इस इस ग्रेटर 1.20 अब इस से चोटा 4.12 देन उस से 4.10 देन सबसे चोटा 4.0 next 1.3 इसमें भी पहले like decimal बना लो 1.3 आप देखो maximum point के बाद 1,2,3 है तो यहां 2 zeros 1.030 1.003 and 13, 13 मतलब 13.000 अब लगा दीजिए descending order सबसे बड़ा नमबर यहां देखो, यह 1 है यह 1 है, यह 13 है तो यह सबसे बड़ा हो गया, 13 मैं actual वाला लिख देती हूँ क्योंकि यह तो हमने like fraction बनाई थी then उसके बाद आप 1 वालों को compare कर लीजिए this is 1.300 मतलब 300, अगर रफ लेंगविज में बोलें तो यह आगया फिर 80 था, तो यह आगया 1.03 और फिर 1.003 this is the descending order next इसी तरह से like decimal क्या आएंगे, 8.02 देखिये, maximum कितनी है डिजिट्स 10th, 100, 1000 तक हम जा रहे हैं तो यहाँ एक 0 लगा देंगे 8.200 8.100 then 8.002 now descending order, सबसे बड़ा 8, 8, 8, 8 सारे सेम है, अब डेसिमल को compare कर लेजिए तो यह 200, सबसे बड़ा यह होगा 8.2 then 8.1 then 8.02 and then 8.002 so this is the descending order मैंने डारेक्ट इनके actual numbers को लिख दिया है इनको compare करते हुए, ठीक है क्योंकि जैसे यह सबसे बड़ा था यह, तो यह किस के लिए आया था 8.2 के लिए, तो मैंने सीधा 8.2 लिख लिए विद इस यह एक्सराइज यहीं फिनिश होती है I hope you have got it thank you so much for watching this video thank you so much thank you very much for watching this video यह दो वीडियोज मैं ता डेली हो स्लेक्ट किती है उमीद है तानो यह भी पसांद आण गया ना थी तो हादेना सबन देता है लिए लिस्ट भी मैं अटेज कर देती है उमीद है तानो मेरे मों लोग कितिया जानवालिया यह फर्स जरूर पसांद आ रिया होन गया चैनल नो सबस्क्राइब जरूर करोगे thank you very much मिल रहां अगली वीडियो वेच